नमस्कार साथियों, ट्रांसफर वाउचर की राशि प्राप्त करने के लिए आपको विद्यार्थियों के एडमिशन के समय शाला दर्पण पर सही दूरी सूचना दर्ज करनी होती है। यदि आपसे विद्यार्थी के एडमिशन के समय दूरी गलत इंद्राज हो जाती है तो दूरी सही करवाने के लिए आपको सीबीओ, यूसीओ कार्यालय से संपर्क करना पड़ता था, तब जाकर आप दूरी में चेंजेस करवा सकते थे। आपकी इसी समस्या का समाधान शाला दर्पण टीम द्वारा करवा दिया गया है। अब आप दूरी में चेंजेस करवाना चाहते हैं तो Peeo महोदय आपकी इस समस्या का समाधान कर सकते हैं। Peeo महोदय आप द्वारा गलत दर्ज दूरी को सही कैसे कर सकते हैं, यही प्रक्रिया मैं RAM NIWAS MEHRA आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। प्रक्रिया बताने से पहले साथियों मेरा आपसे छोटा सा निवेदन रहेगा कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इसी प्रकार के इंफॉर्मेटिव वीडियोस उचित प्रक्रिया के साथ सही समय पर आपको चैनल पर मिलते रहेंगे। तो चलिए साथियों जानते हैं प्रक्रिया। ट्रांसफर वाउचर के लिए पात्र विद्यार्थियों की दूरी शाला दर्पण पर सही अपडेट करने के लिए Peeo महोदय को अपने विद्यालय को शाला दर्पण के विद्यालय login से login कर लेना है। अब आपको यहाँ पर आना है, यहाँ आपको वर्किंग रोल मिल जाएगा, तो आप यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। अब जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके जितने भी अधीनस्थ विद्यालय हैं उनकी इंफॉर्मेशन आपको बताई जाएगी, साथ में आपको यहाँ Peeo रोल का ऑप्शन भी दिया जाएगा। तो आपको जो यहाँ Peeo रोल का ऑप्शन मिल रहा है इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप Peeo रोल पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का मैसेज डिस्प्ले होगा, वर्किंग एज Peeo, और आपके विलेज का नेम भी आपके साथ यहाँ डिस्प्ले किया जाएगा। अब आपको यहाँ क्लोज का जो ऑप्शन देखने को मिलेगा इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे ये मैसेज आपके सामने से हट जाएगा। अब आपको यहाँ एक टैब मिलेगी योजनाएं नेम से, तो आप यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे अन्य सब टैब आपके सामने ओपन होकर आ जाएगी। तो यहाँ आपको देखना है, यहाँ आपको मिल जाएगी सब टैब ट्रांसफर वाउचर नाम से, तो आप यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। अब जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर बताया जाएगा साइकिल डिस्ट्रीब्यूशन डिस्टेंस अपडेशन, तो आपको जो यह मॉड्यूल मिल रहा है इसी पर क्लिक कर लेना है। अब आपको यहाँ पर ट्रांसफर वाउचर विकल्प को परिवर्तित करने हेतु विद्यालय की सूची डिस्प्ले की जाएगी, तो आपको यहाँ देख लेना है, आपके विद्यालय का नेम भी आपको यहाँ पर डिस्प्ले किया जाएगा और आपके अधीनस्थ विद्यालयों के नेम भी आपको यहाँ पर डिस्प्ले किए जाएंगे। जिस भी विद्यालय के विद्यार्थी के ट्रांसफर वाउचर की दूरी आपको अपडेट करनी है उस विद्यालय के सम्मुख आपको यहाँ चयन का ऑप्शन मिलेगा, तो आप यहाँ चयन पर क्लिक कर लीजिएगा। अब आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा, तो यहाँ आपको कुछ इंपॉर्टेंट नोट दिए गए हैं, इनको आपको ध्यान में रखना है। पहले नंबर पर आपसे कहा जा रहा है इस कार्य को अविलंब पूर्ण करें, मतलब जो ट्रांसफर वाउचर की दूरी अपडेट करने का कार्य उसे आपको अविलंब पूर्ण कर लेना है, क्योंकि ये मॉड्यूल आपके लिए सीमित समय के लिए लाइव किया गया है। दूसरे नंबर पर आपको बताया गया है यदि दूरी सही नहीं है तो उसे सही कर अपडेट बटन पर आ, क्लिक करें। तो ये प्रक्रिया तो मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूं कि आपको कैसे दूरी को अपडेट करना है। इसके आगे आपको यहाँ निर्देशित किया जा रहा है इस मॉड्यूल के द्वारा आप एक बार ही दूरी अपडेट कर सकते हैं। आपको ध्यान रखना है कि जो दूरी आप विद्यार्थियों की अपडेट कर रहे हैं वो एक बार ही में सही होना चाहिए। यदि आपके द्वारा भी दूरी में गलत अपडेशन हो जाता है तो फिर सीबीओ कार्यालय या यूसीओ कार्यालय से संबंधित संस्था प्रधान को संपर्क करना पड़ेगा। आगे आपको यहाँ पर बताया जा रहा है विद्यालय से दूरी अपडेट संबंधी Peeo login से संस्था प्रधान की अभिशंसा पर ही संभव है। जो दूरी आप यहाँ से अपडेट कर रहे हैं Peeo login के माध्यम से, ये दूरी आप संस्था प्रधान की अभिशंसा पर ही या उनके अनुरोध पर ही अपडेट करेंगे। इस बात को आपको ध्यान रखना है। अब जिस विद्यालय का चयन आप करेंगे उस विद्यालय का नेम आपको यहाँ दिखाई देगा। अब आपको यहाँ नीचे की ओर आ जाना है। जिस विद्यार्थी की दूरी आप अपडेट करना चाहते हैं ट्रांसफर वाउचर के लिए उसकी कक्षा आपको यहाँ सेलेक्ट करने के लिए कहा जाएगा, तो आप यहाँ से क्लास का चयन कर लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ सेक्शन चयन करने के लिए कहा जाएगा, तो आप यहाँ क्लिक करके विद्यार्थी के सेक्शन का चयन कर लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा शो स्टूडेंट लिस्ट का, तो आप यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। अब आप जिस भी कक्षा का चयन करेंगे उस कक्षा के विद्यार्थियों के नेम आपको यहाँ पर डिस्प्ले किए जाएंगे। विद्यार्थी का पिता का नेम आपको यहाँ डिस्प्ले होगा। जो कक्षा आप चयन कर रहे हैं उसकी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ बताई जाएगी। कौन सा सेक्शन की सूची आप देख रहे हैं वो सेक्शन की इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। अब आपको यहाँ देखना है पूर्व में विद्यालय से निवास स्थान की दर्शाई गई दूरी। जब विद्यार्थी का एडमिशन किया गया है तो संबंधित संस्था प्रधान ने क्या दूरी बताई है वो इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर डिस्प्ले की जाएगी। अब आपको जो दूरी में संशोधन करना है तो यहाँ आपको दिया गया है विद्यालय से निवास स्थान की दर्शाई गई दूरी आपको किलोमीटर में लिखनी है। तो जिस भी विद्यार्थी के आप दूरी में संशोधन करना चाहते हैं उसके सम्मुख आप उसके घर की और विद्यालय की दूरी यहाँ पर एंटर कर लीजिएगा। उसके बाद आगे आपको जो जानकारी देनी है, विद्यालय से निवास स्थान की दर्शाई गई दूरी यदि सही है तो कारण का चयन करें। अब जो दूरी आप यहाँ पर बताएंगे उसका रीजन आपको सेलेक्ट करना होगा, तो आपको यहाँ सेलेक्ट बॉक्स दिया हुआ है, आप यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने तीन ऑप्शन आएंगे। पहले नंबर पर आपको मिलेगा घर परिवर्तन के कारण आप दूरी चेंज कर रहे हैं, विद्यालय परिवर्तन के कारण आप दूरी चेंज करना चाहते हैं तो ये वाला ऑप्शन चयन करेंगे, और गलत प्रविष्टि में संशोधन करना चाहते हैं तो आप ये वाला ऑप्शन चयन कर सकते हैं। जो भी विद्यार्थी के लिए उपयुक्त ऑप्शन रहे वो ऑप्शन आपको यहाँ से चयन कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पात्रता के कारण चयन करने के लिए कहा जाएगा, तो आप यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह से ऑप्शन ओपन होकर आएंगे, जिसमें आपसे कहा जाएगा विद्यार्थी के निवास स्थान के एक किमी परिधि में राजकीय विद्यालय है परंतु स्वेच्छा से अध्ययनरत है। यदि ऐसा है तो आप ये वाला ऑप्शन चयन करेंगे। दूसरे नंबर पर आपको कारण जो बताया जा रहा है विद्यार्थी के निवास स्थान के एक किमी परिधि में राजकीय विद्यालय है परंतु अपने बड़े भाई बहन परिवारजन के साथ विद्यालय में अध्ययनरत है तो आपको ये वाला ऑप्शन चयन करना है। और तीसरे नंबर पर आपको ऑप्शन दिया गया है, विद्यार्थी के निवास स्थान के एक किमी परिधि में राजकीय विद्यालय नहीं है। तो जो भी कारण आपको यहाँ उचित लगे विद्यार्थी की जो आप दूरी बता रहे हैं, उसमें वो कारण आपको यहाँ से चयन कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ अपडेट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको यहाँ अपडेट पर क्लिक करना है। परंतु साथियों आपको यहाँ ध्यान रखना है कि जो दूरी में आप परिवर्तन कर रहे हैं यहाँ पर और जो भी कारण यहाँ बता रहे हैं, ये कारण सही होने चाहिए और एक ही बार में आपको दूरी को सही अपडेट करना है। यदि आपसे गलत दूरी अपडेट हो जाती है तो फिर आप चेंजेस नहीं कर पाएंगे, तो आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना है। जब आप सारी इंफॉर्मेशन यहाँ सही दर्ज कर देंगे तो उसके बाद आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा अपडेट का, तो आप अपडेट पर क्लिक कर लीजिएगा। जैसे आप अपडेट पर क्लिक करेंगे, अब आपके सामने इस तरह का मैसेज डिस्प्ले किया जाएगा, विद्यालय से निवास स्थान की दर्शाई गई दूरी, दूरी का कारण अपडेट किया जा चुका है। अब आपको जो है क्लोज का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, उस क्लोज वाले बटन पर आप क्लिक कर लीजिएगा। जिस भी विद्यार्थी के सम्मुख आप दूरी को अपडेट करेंगे वो दूरी अब आपको यहाँ पर दिखाई देने लगेगी। तो इस तरह साथियों आपको इस मॉड्यूल की सहायता लेते हुए आसानी से Peeo login के माध्यम से ही यदि आपके विद्यार्थियों के ट्रांसफर वाउचर में दूरी गलत हो रही है तो आप उन्हें अपडेट कर सकते हैं। इस तरह साथियों आप Peeo login के माध्यम से ट्रांसफर वाउचर हेतु पात्र विद्यार्थियों की दूरी अब अपडेट कर सकते हैं। आपको मुझे इस वीडियो का कमेंट बॉक्स में बताना है कि जो ये मॉड्यूल Peeo login पर दिया गया है वो अच्छा है या पहले सीबीओ login पर मॉड्यूल जो चलता था वो अच्छा था। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए उपयोगी रहेगा। वीडियो यदि आपको उपयोगी लगा हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कीजिएगा, साथ में इस वीडियो को हमारे सभी साथियों तक पहुंचाइएगा ताकि इस मॉड्यूल की जानकारी हमारे अन्य साथियों को भी हो जाए। और आपको मुझे किसी भी प्रकार की वीडियो संबंधित तकनीकी सुझाव देने हैं या आप मुझसे किसी प्रकार की राय लेना चाहते हैं, कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य कीजिएगा। मिलते हैं साथियों इसी तरह के इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।